हाय फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लाए हैं विंटर स्पेशल ड्राई फ्रूट्स gond ke laddu की रेसिपी। इन लड्डुओं को बच्चे बड़े सभी खा सकते हैं, सभी के लिए ये फ़ायदेमंद है लड्डू। सर्दियों के लिए, क्योंकि सर्दियों में ये लड्डू अगर हम खाएंगे तो ये हमारे शरीर को गर्म रखेंगे। और देखिए अंदर से भी ये बिल्कुल सॉफ्ट है, मुलायम है। और इन लड्डुओं को हम दो से तीन महीने आराम से स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ सबसे पहले मैंने लिए हैं बीस से तीस ग्राम मखाने, पचास ग्राम मैंने ली है यहाँ पिस्ता, पचासी ग्राम मैंने यहाँ लिए हैं अखरोट की मींग, पचास ग्राम काजू, पचास ग्राम मुनक्के, पचास ग्राम बादाम, एक कटोरी गोला कद्दूकस कर लिया है मैंने इसको। सौ ग्राम मैंने यहाँ ली है गोंद, दो चम्मच मैंने ली है कमरकस। कमरकस कमर दर्द के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। और पचास ग्राम मैंने यहाँ लिए हैं तिल और पचासी ग्राम मैंने यहाँ लिए हैं मगज़ के बीज, यानी खरबूज या तरबूजे के बीज। दो से तीन चम्मच मैंने यहाँ ली है खसखस। अब हमें गैस पर कढ़ाई रखनी है और इसमें दो चम्मच हमें देसी घी ऐड करना है। देसी घी में ही बनाने हैं लड्डू। इसको गर्म होने देना है देसी घी को। देखिए घी गर्म हो गया है। अब सबसे पहले हमें इसमें डालनी है गोंद। तो हमें गोंद को थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करना है। पहले हमें थोड़ी गोंद को रोस्ट कर लेना है, उसके बाद जो आधी बची है गोंद उसको भी रोस्ट कर लेना है। लो फ्लेम पे करना है हमें, एकदम हाई पे नहीं करना है। जितनी भी हमने यहाँ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं सबको हमें लो फ्लेम पर ही रोस्ट करना है, इस बात का ध्यान रखना है। तो देखिए गोंद हमारी अच्छे से ये रोस्ट हो गई है, इसको निकाल लेना है। और इसी तरीके से हमें और जो बची हुई गोंद है उसको भी रोस्ट कर लेना है। अब उसी घी में हमें अब ऐड करने हैं काजू बादाम। काजू बादाम को हमें एक साथ रोस्ट करना है और इसी में हमें डालनी है अखरोट की मींग। तो थोड़ा-थोड़ा हमें इसे पहले एक मिनट के लिए रोस्ट करना है, उसके बाद अखरोट की मींग को भी ऐड कर देना है और इसमें हमें पिस्ता को भी ऐड करना है और इनको हमें अच्छे से दो मिनट के लिए रोस्ट करना है और उसके बाद हमें इन्हें बस प्लेट में निकाल लेना है। देखिए बस दो मिनट ही करना है, इनको प्लेट में निकाल लेना है। और अब इसी घी में हमें अभी कढ़ाई में थोड़ा सा घी बचा है, उसमें ही हमें कमरकस को ऐड कर देना है और इसको हमें बस आधा मिनट के लिए बस रोस्ट करना है बिल्कुल लो फ्लेम पर और एकदम निकाल लेना है इसको। और इसके बाद हमें कढ़ाई को क्लीन कर लेना है, साफ़ कर लेना है और इसमें अब हमें एक चम्मच घी ऐड करना है और घी को गर्म होने देना है।
तो देखिए घी गर्म हो गया, अब इसमें हमें मखाने ऐड करने हैं और इनको भी हमें रोस्ट कर लेना है। मखानों को हमें थोड़ा टाइम लगता है रोस्ट करने में, फिर भी दो से तीन मिनट में ये रोस्ट हो जाएंगे। थोड़े जब तक ये क्रिस्पी नहीं हो जाते जब तक हमें इन्हें रोस्ट करना है। देखिए थोड़े क्रिस्पी से हो गए हैं, तो बस इन्हें अब हमें निकाल लेना है। और अब इसमें हमें एक चम्मच घी फिर ऐड करना है कढ़ाई में और घी को हमें गर्म होने देना है। घी के गर्म होने के बाद इसमें हमें ऐड करने हैं मुनक्के। मुनक्के के हमने बीज जो हैं पहले ही निकाल लिए थे, तो इनको हमें थोड़ा थोड़ा रोस्ट करना है। बस लो फ्लेम रखनी है, लो फ्लेम पर ही रोस्ट करना है और बस हमें इन्हें निकाल लेना है फिर कटोरी में। और उसके बाद इसी घी में हमें जो हमने कद्दूकस करा था गोला उसको ऐड कर देना है और मगज़ के बीज हैं उनको भी ऐड कर देना है। दोनों को हमें खूब अच्छे से रोस्ट कर लेना है। देखिए लो फ्लेम पर ही करना है। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें। तो देखिए ये भी अच्छे से रोस्ट हो गया, तो इसको हमें एक प्लेट में निकाल लेना है। अब हमें गैस पर कढ़ाई रखनी है और इसमें घी नहीं डालना है। ऐसे ही हमें इसमें खसखस और तिल को ऐड कर देना है और इन दोनों को हमें रोस्ट कर लेना है। तो देखिए अच्छे से रोस्ट हो गए हैं, आपको दिख रहा होगा। तो बस इन्हें अब हमें एक बर्तन में निकाल लेना है। और जितनी भी हमने मेवा को रोस्ट करा था वो अब ठंडी भी हो गई हैं, तो अब हमें इन्हें मिक्सी जार में डालकर पीस लेना है। तो सबसे पहले हमें बादाम, किशमिश, पिस्ता और अखरोट इनको मिक्सी जार में डालकर पीस लेना है। इन्हें हमें दरदरा ही पीसना है, ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, मोटा मोटा ही पीसना है हमें। देखिए इस तरीके का। तो बस अब हमें इन्हें एक थाली में या प्लेट में निकाल लेना है। और देखिए हमने इनको निकाल लिया है। अब हमें गोला और जो हमने मगज़ की जो मींगली हैं इनको दोनों को पीस लेना है। इन सब चीज़ जितनी भी चीज़ें हम पीसेंगे सबको हमें दरदरा ही पीसना है। इसी में हमें कमरकस को भी ऐड कर देना है और इनको हमें ऐसी दरदरा सा पीस लेना है। तो देखिए ये पीस गए हैं, इनको भी हमें इसमें ही ऐड कर देना है। एक हमने बड़ा तसला लिया है, उसमें इन सब चीज़ों को हमें ऐड करना है। अब हमें ताल मखाने और ये जो तिल हैं इनको ऐड कर देना है। इन्हें भी हमें पीस लेना है। इनको भी पीस लिया है हमने। अब इसी में हमें मुनक्कों को ऐड कर देना है और अगर ये चिपक जाए मुनक्के तो इनको हमें अलग अलग कर देना है। देखिए इस तरीके से। और हाफ टी स्पून ऐड करनी है इसमें हमें इलायची पाउडर। और ये जो हमने गोंद ली है इसको हमें थोड़ा क्रश कर लेना है इस तरीके से। आपके पास कटोरी या गिलास जो भी हो आप उससे इसे क्रश कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ गिलास लिया है, तो कितनी इजी तरीके से मैंने इसे क्रश कर लिया है। तो बस इसे भी गोंद को हमें इसमें ऐड कर देना है और अब हमें गैस पर कढ़ाई रखनी है और इसमें हमें एक कटोरी लेना है बाजरे का आटा। बाजरे का आटा भी गर्म होता है सर्दियों में, ये भी बहुत फ़ायदेमंद रहता है। तो इसी में हमें ऐड करना है एक चम्मच घी और इस आटे को हमें रोस्ट कर लेना है अच्छे से मीडियम टू लो फ्लेम पर। और इस आटे की जगह आप गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं या फिर बेसन भी ले सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी के ऊपर है। तो देखिए आटा अच्छे से भुन गया है, तो आटे को भी इसमें ही ऐड कर देना है। जो हमने मेवा पीसी थी उसमें ऐड कर देना है। और कढ़ाई में हमें देखिए थोड़ा सा पानी ऐड करना है। कढ़ाई को हमने साफ़ कर लिया, उसके बाद हमें इसमें आधी कटोरी के इतना पानी ऐड करा है, आधी कटोरी से भी कम। और इसमें अब हमें गुड़ ऐड करना है। यहाँ मैंने 250 ग्राम गुड़ लिया है। गुड़ को हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पर ऐसे ही पिघलने देना है, घुल जाएगा गुड़। और जब तक हम इधर बाजरे के आटे को मेवा में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, देखिए इस तरीके से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी गुड़ को थोड़ा टाइम लगेगा घुलने में, आप गुड़ को थोड़ा क्रश करके भी डाल सकते हैं, उससे ये अच्छे से जल्दी घुल जाएगा। तो देखिए अभी थोड़ा रह गया है गुड़। अब इसमें हमें ऐड करना है एक चम्मच देसी घी, इसको ऐड कर देना है। और गुड़ में देखिए उबाल आ गया है, अब अच्छे से घुल गया है गुड़ और इसमें एक उबाल भी आ गया है। तो बस गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है और अब हमें गुड़ को पिसी हुई मेवा में ऐड कर देना है। और अब हमें पहले इसे चम्मच से मिक्स करना है क्योंकि अभी गुड़ गर्म है। चम्मच से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब थोड़ा थोड़ा ठंडा हो जाए गुड़ तो बस हाथ से हमें जल्दी जल्दी इसे मिक्स करना है। देखिए इस तरीके से। तो देखिए गुड़ जो है वो अच्छे से इसमें मिक्स हो गया है। अब हमें इसके लड्डू बनाने हैं। तो लड्डू हमें आप अपने हिसाब से मोटे पतले छोटे बड़े लड्डू जैसे ही बनाना चाहें बना सकते हैं। तो देखिए मैंने इस तरीके के लड्डू बनाए हैं, इतने बड़े, बहुत ही इजी तरीके से बन जाते हैं। तो देखिए दूसरा लड्डू मैं आपको दिखाती हूँ दोबारा से। बस इसी तरीके से हमें बना लेने हैं और भी लड्डू। तो देख कितने बढ़िया ये gond ke laddu बनकर तैयार हो गए हैं। देखिए ऊपर से मैंने बादाम और पिस्ता को लगा दिया है लड्डू पर, जिससे ये और भी अच्छे लगे। तो कितने बढ़िया तरीके से हमारे ये लड्डू बन गए हैं और अंदर से ही बिल्कुल सॉफ्ट हैं, बिल्कुल भी टाइट नहीं है ये। आप इन्हें दो से तीन महीने स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.